Good morning dear student, welcome back to our next Hindi class. Previous video में हमने चैप्टर नंबर सिक्स जब मैंने पहली पुस्तक खरीदी का पेज नंबर थर्टी फाइव तक कंप्लीट कर चुके थे। अब आज हम उसके आगे पढ़ते हैं। तो हम एक बार रिवाइज कर लें कि हमने क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि जो लेखक थे उनको पुस्तक पढ़ने का बहुत शौक था। उनके घर कुछ पुस्तकें आया करती थी। वो अपने पाठ्यक्रम की यानी स्कूल के जो कोर्स की बुक नहीं पढ़ते थे और ये बुकें ज़्यादा पढ़ते रहते थे, कहानी, उपन्यास। और फिर क्या हुआ, उनकी माँ को चिंता होने लगी क्योंकि उनकी शिक्षा थी दूसरी तक घर पर ही हुई थी, तीसरी क्लास से उन्होंने स्कूल में जाना शुरू किया था। तो जब तीसरी क्लास में उनका दाखिला हुआ स्कूल में, उनके पापा उन्हें उंगली पकड़ के घुमाने ले गए और एक कोई लोकनाथ की दुकान थी, वहाँ से ताज़ा अनार का शरबत पिलाया कुल्हड़ में और फिर बोले कि वादा करो कि पाठ्यक्रम की किताबें भी पढ़ोगे जिससे कि माँ की चिंता दूर हो जाए। तो उन्होंने फिर क्या किया, जी तोड़ मेहनत की और तीसरे चौथे दर्जे में वो अच्छे नंबर से पास हुए और पाँचवें जब क्लास में पहुँचे क्लास में तो उन वो फर्स्ट डिवीज़न आए। इसके बाद उन्हें स्कूल से दो बुक मिली, अंग्रेजी की, एक पक्षियों से संबंधित और एक समुद्र से संबंधित जहाज़ों की उसमें कथाएं थी। यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। अब हम इसके आगे पढ़ते हैं तो पेज नंबर थर्टी सिक्स पर आप आ जाइए, ये एक लाइन और पढ़ देते। पिताजी ने अलमारी के एक, अब पेज पलटिए थर्टी सिक्स, एक खाने में अपनी चीज़ें हटाकर जगह बनाई और मेरी दोनों किताबें उस खाने में रखकर कहा, आज से यह खाना तुम्हारी किताबों का। उन्होंने अपनी अलमारी में एक खंड यानी खाली किया और बोला, दोनों वो बुक रख दी और ये खाना बोला तुम्हारा है ना, यह तुम्हारी क्या है, लाइब्रेरी है। यहाँ से आरंभ हुई इस बच्चे की लाइब्रेरी, यहाँ से शुरू हो गई उनकी लाइब्रेरी। आप पूछ सकते हैं कि किताबें पढ़ने का शौक़ तो ठीक, किताबें इकट्ठी करने की सनक क्यों सवार हुई? उसका कारण भी बचपन का एक अनुभव है। पहले पढ़ने का शौक़ था, फिर बुक को इकट्ठी करने का। अब उनने अपना अनुभव बताया है कि क्या था। इलाहाबाद भारत के प्रख्यात शिक्षा केंद्रों में एक रहा। इलाहाबाद में यानी प्रख्यात बहुत प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र थे। ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित पब्लिक लाइब्रेरी से लेकर महामना मदन मोहन मालवीय द्वारा स्थापित भारती भवन तक, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी ने पब्लिक लाइब्रेरी और मदन मोहन मालवीय द्वारा स्थापित भारती भवन।
अपने मोहल्ले में एक लाइब्रेरी थी, हरि भवन, इनके मोहल्ले में, लेखक के, है ना? पिता दिवंगत हो चुके थे, दिवंगत, सॉरी दिवंगत। क्या हुआ था उनका, यानी देहांत हो गया था पिताजी का। लाइब्रेरी का चंदा चुकाने का पैसा नहीं था, अतः वहीं बैठकर किताबें निकाल निकलवा कर पढ़ता रहता था। वहीं लाइब्रेरी में बैठकर वो पुस्तकें पढ़ा करते थे। अपने छोटे से हरि भवन में खूब उपन्यास थे। वहीं परिचय हुआ बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की दुर्गेश नंदिनी, कपाल कुंडला और आनंद मठ से, टॉलस्टॉय की अन्ना करेनिना, विक्टर ह्यूगो का पेरिस का कुबड़ा, गोरकी की मदर और सबसे मनोरंजक सर्वारीज का विचित्रवीर यानी डॉन क्विक्सोट। हिंदी के ही माध्यम से सारी दुनिया कथापात्रों से मुलाकात करना कितना आकर्षण था। यानी उन्होंने वो हरिभवन लाइब्रेरी में इतनी सब बुक थी वो पढ़ी और उनसे वो परिचित हुए। लाइब्रेरी खुलते ही पहुँच जाता और जब लाइब्रेरी के शुक्ल जी कहते कि बच्चे अब उठो, पुस्तकालय बंद करना है, तब बड़ी अनिच्छा से उठता। यानी सुबह से जब लाइब्रेरी खुलती तब से पहुँच जाता और जब वो बंद करते, वो बोलते शुक्ल जी कि अब बंद करना लाइब्रेरी, तब ये इच्छा नहीं होती, परंतु मन मार के उठते लेखक। जिस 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 दिन कोई उपन्यास अधूरा छूट जाता, उस दिन मन में कसक होती कि काश पैसे होते कि सदस्य बनकर किताब इशू करा लाता, या काश इस किताब को खरीद पाता तो घर में रखता। क्या बोल रहे वो कि अगर मेरे कोई उपन्यास मेरी ये अधूरी रह जाती तो मेरा मन सोचता कि काश मेरे पास पैसे होते, मैं या खरीद लेता ये बुक या इशू करा लेता। अब एक बार पढ़ता, दो बार पढ़ता, बार बार पढ़ता, पर जानता था कि यह सपना ही रहेगा, भला कैसे पूरा हो पाएगा। पिता के देहावसान के बाद तो आर्थिक संकट इतना बढ़ गया कि पूछिए मत। फिर मैंने जीवन की पहली साहित्यिक पुस्तक अपने पैसों से कैसे खरीदी, यह आज तक याद है। यानी इतनी पैसों की तंगी आ गई पिता के खत्म होने के बाद कि मैं फिर कोई बुक खरीद नहीं पाता, ना लाइब्रेरी से इशू करा पाता। और फिर मैंने कैसे खरीदी ये पुस्तक, इनका उन्होंने अनुभव बताया है कि मुझे आज तक याद है। देखें, इस साल इंटरमीडिएट पास किया था, है ना? पुरानी पाठ्य पुस्तक बेचकर बीए की पाठ्य पुस्तकें मैंने सेकेंड हैंड बुक शॉप से खरीदी। यानी पुरानी बुक मैंने वो वाली बारहवीं पास हुआ था और स्कूल से फिर कॉलेज में गए तो उनने वो पुस्तक बेचकर अपने कॉलेज की पुस्तक खरीदी पुरानी। इस बार क्या हुआ, जाने कैसे पाठ्य पुस्तक खरीद कर भी कितने रुपए बच गए, दो रुपए। सामने के सिनेमा घर में देवदास फ़िल्म लगी थी, बहुत चर्चा थी उसकी, लेकिन मेरी माँ को सिनेमा बिल्कुल पसंद नहीं था, ठीक है, उसी से बच्चे बिगड़ते हैं ऐसा कहती थी माँ। लेकिन उसके गाने सिनेमा घर के बाहर बजते थे, है ना, बजते थे तो सुनाई देते थे। उसमें सहगल का एक गाना था, जो एक सिंगर थे सहगल, उनका गाना था दुख के दिन अब बीतत नाही, है ना, उसे मैं अक्सर गुनगुनाता, मैं यानी लेखक बोल रहे हैं, मैं उसको गुनगुनाया करता था, धीरे धीरे गाना गुनगुनाना यानी। कभी कभी गुनगुनाते गुनगुनाते आँखों में आँसू आ जाते थे, जाने क्यों। एक दिन माँ ने सुना, तो गाना सुना माँ ने, तो माँ का दिल तो आखिर माँ का दिल होता है, है ना, चाहे जितनी भी आप गलती करो, माँ क्या करती है, माँ हमेशा माफ़ करती है बच्चों को, ठीक है। तो क्या हुआ, उन्होंने क्या किया, एक दिन बोली, दुख के दिन बीत जाएँगे बेटा, दिल इतना छोटा क्यों करता है, धीरज से काम ले। जब उन्हें मालूम हुआ कि यह तो फिल्म देवदास का गाना है, तो सिनेमा की घोर विरोधी माँ ने कहा, जबकि इतना विरोध करती थी तो भी क्या बोली वो लेखक से, अपना मन क्यों मारता है, जाकर पिक्चर देखा, पैसे मैं दे दूँगी, माँ ने कहा, है ना। मैंने माँ को बताया कि किताबें बेचकर दो रुपये मेरे पास बचे हैं। वे दो रुपये लेकर माँ की सहमति से, माँ ने जब आज्ञा दी है ना, जैसे बिना माँ की आज्ञा के नहीं गए वो, जब माँ ने हाँ मैं से लगाए सहमति दे दी तो वो क्या गए, फिल्म देखने गए। पहला शो छूटने में अभी देर थी। पास में अपनी परिचित किताब की दुकान थी, यानी पहचानता था वो दुकान वाला। तो फिर क्या हुआ देखो, वहीं चक्कर लगाने लगा। सहसा देखा काउंटर पर एक पुस्तक रखी है, देवदास। उन्होंने उनकी निगाहें पड़ी, लेखक शरदचंद्र चट्टोपाध्याय, दाम केवल एक रुपये था। मैंने पुस्तक उठाकर उल्टी पुल्टी तो पुस्तक विक्रेता बोला, जो पुस्तक बेचने वाला था, उन्होंने कहा, तुम विद्यार्थी हो, यही यही अपनी पुस्तकें बेचते हो, हमारे पुराने ग्राहक हो, पहले से आ रहे हो, ठीक है।
अब तुमने अपना कमीशन तुमसे अपना कमीशन नहीं लूँगा, केवल दस आने में यह किताब तुम्हें दे दूँगा। उन्होंने क्या कहा? कमीशन नहीं लूँगा, दस आने में किताब। कमीशन है ना, थोड़े ज़्यादा में देना बुक को, ठीक है? तो क्या बोला? मेरा मन पलट गया, कौन देखे डेढ़ रुपए में पिक्चर? मैंने बोला, डेढ़ रुपए में पिक्चर कौन देखे जब सस्ती दस आने में किताब मिल रही तो। दस आने में देवदास खरीदी, जल्दी जल्दी घर लौटा और दो रुपए में से बचे एक रुपए छः आना माँ के हाथ में रख दिए। अरे तू लौट कैसे आया? पिक्चर नहीं देखी? माँ ने पूछा। नहीं माँ, फ़िल्म नहीं देखी, यह किताब ले आया, देखो। माँ की आँखों में आँसू आ गए। खुशी के थे या दुख के, यह नहीं मालूम। यह मेरे अपने पैसों से खरीदी मेरी अपनी निजी लाइब्रेरी की पहली पुस्तक थी। यानी लेखक ने ऐसी वो पुस्तक खरीदी। तो बच्चों, आपको ये लेख कैसा लगा? अब आप क्या करिएगा, डेली एक पेज रीडिंग करिएगा और अपनी सी डब्ल्यू कॉपी कंप्लीट करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर।